ये है hotel restaurant style matar paneer pulao. Hello friends, Shail's kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ सर्दी का बहुत ही स्पेशल रेस्टोरेंट शादी पार्टी में बनने वाला मटर पनीर पुलाव। शादी पार्टी में जैसा मटर पनीर पुलाव आप घर में मिनटों में बना सकते हैं। एक एक दाना खिला खिला, बहुत ही अच्छी खुशबू वाला, टेस्टी और लाजवाब। मैं सारे टिप्स एंड ट्रिक्स आपके साथ शेयर करूँगी, आप वीडियो को पूरा देखें। तो आइए मटर पनीर पुलाव बनाना शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साइड में बेल आइकन का बटन ज़रूर प्रेस करिए। पुलाव बनाने के लिए मैंने यहाँ डेढ़ कप बासमती चावल लिया है। पुलाव वगैरह हमेशा बासमती चावल से ही बढ़िया बनता है तो आप बासमती चावल से ही बनाएँ। तो मैंने इसे कटोरे में ट्रांसफ़र कर लिया है। अब हम इसे अच्छे तरीके से पानी से तीन चार बार धो लेंगे और पानी से धोने के बाद हम इसे 20 मिनट के लिए रख देंगे। हम इसे बहुत ज़्यादा देर के लिए भिगोकर नहीं रखेंगे, वरना चावल मैशी हो जाता है। मैंने यहाँ डेढ़ कप चावल लिया है, आप किसी कटोरी से मेज़रमेंट कर लें। चावल को हमने भिगोकर रख दिया है। अब हमने पनीर लिया है। पनीर को मैंने यहाँ क्यूब शेप में कट कर लिया है। अब गैस का फ्लेम ऑन करके मैंने एक कढ़ाई चढ़ा दी और उसमें एक चम्मच देसी घी डाल दिया है। और घी के गर्म होते ही मैंने जो पनीर के पीसेस लिए थे उसको मैं कढ़ाई में डाल दूँगी और अच्छे से उसको फ्राई कर लूँगी। पनीर में दोनों तरफ से अच्छा सा गोल्डन कलर आने पर हम पनीर को निकाल लेंगे। इस तरीके से फ्राई किया हुआ पनीर पुलाव में बहुत बढ़िया लगता है। मैं बिल्कुल होटल स्टाइल में बना रही हूँ, तो इस तरीके से हमारा पनीर में अच्छा सा कलर आ गया। पनीर को अब हम निकाल लेंगे। अब मैंने यहाँ कुछ काजू के पीसेस लिए हैं, उसे बीच में से स्प्लिट कर दिया है। काजू शादी वगैरह में पुलाव में ज़रूर होते हैं और खाने में भी बहुत अच्छे लगते हैं, बट आप इसके बिना भी बना सकते हैं। काजू को निकालने के बाद मैंने कढ़ाई में दो चम्मच देसी घी और डाल लिया है। पुलाव वगैरह घी में ही बढ़िया लगता है, आप इसे ऑयल में भी बना सकते हैं, यह आपकी चॉइस है, या आप थोड़ा ऑयल या थोड़ा घी भी ले सकते हैं। मैंने कुछ खड़े मसाले लिए हैं, ये पुलाव का सबसे ज़रूरी एलिमेंट है, इसी से पुलाव में ज़बरदस्त टेस्ट आता है और बेहतरीन खुशबू भी। इसे ज़रूर डालिएगा, इसी से रेस्टोरेंट और पार्टी जैसे पुलाव का टेस्ट आएगा। मैंने यहाँ दो तेज़ पत्ते, दो छोटी इलायची, एक बड़ी इलायची, चार लौंग, एक जावित्री का टुकड़ा, दो दालचीनी के टुकड़े और आठ से दस काली मिर्च और एक चम्मच जीरा लिया है और एक चक्र फूल भी लिया है। इन सभी खड़े मसालों को हम घी में डाल देंगे और गैस का फ्लेम लो रखेंगे और अच्छे से करेंगे सौटी। कोई भी चीज़ जलनी नहीं चाहिए, इसीलिए हम गैस का फ्लेम लो रखेंगे। हमारे सारे खड़े मसाले अच्छे से भुन गए हैं। अब इसके बाद हम इसमें एक चौथाई चम्मच हींग ऐड करेंगे। हींग का टेस्ट पुलाव में बहुत ही ज़बरदस्त आता है, तो आप ज़रूर ऐड करें।
और हींग को डालने के बाद हम सभी मसालों के साथ इसको मिक्स कर लेंगे। आप हरी इलायची और बड़ी इलायची को पुलाव में डालते समय हल्का सा उसका मुंह खोल दें, इससे क्या होगा कि पुलाव में इलायची की बहुत अच्छी खुशबू आएगी। अब मैंने एक प्याज को पतला पतला स्लाइसेस में कट कर लिया, उसको हम कढ़ाई में डाल देंगे और अच्छे तरीके से फ्राई कर लेंगे। प्याज में अच्छा सा कलर आना शुरू हो गया है तो इसके बाद हम इसमें दो बड़ी हरी मिर्च, एक गाजर को मैंने बारीक चॉप कर लिया है। गाजर हेल्दी भी है और लुकिंग भी अच्छी आएगी। और सर्दियों की जान हम हरी मटर डालेंगे। तो मैंने यहाँ एक कटोरी भरकर हरी मटर ऐड की है। सर्दियों में इस समय हरी मटर भर के आ रही है तो आप ताज़ा हरी मटर ही ऐड करें, फ्रोज़न मटर से उतना बढ़िया टेस्ट नहीं आता है। और सारी वेजिटेबल्स को हम एक से दो मिनट के लिए भून लेंगे और इसके बाद जो हमने चावल को भिगो कर रखा था उसका पानी हम अलग कर लेंगे और हम चावल को कढ़ाई में ऐड कर देंगे। और अब चावल को घी में भूनना बहुत ज़रूरी है, इसी से चावल में बहुत बढ़िया टेस्ट और टेक्सचर आता है। अब मैंने चावल में टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और एक चम्मच गरम मसाला ऐड किया है। गरम मसाला हम इसी समय ऐड करेंगे जिससे चावल में अच्छे से मिक्स होकर बढ़िया फ्लेवर देगा। और सूखी लाल मिर्च भी मैंने इसमें आधा चम्मच ऐड की है। आप जैसा तीखा खाना पसंद करते हैं आप अपने हिसाब से इसमें ऐड कर लीजिएगा। चावल को अच्छे से दो मिनट के लिए घी के साथ हम अच्छे से भून लेंगे। अब सबसे ज़रूरी पॉइंट, हमने यहाँ डेढ़ कप चावल लिया था तो हम इसमें तीन कप पानी ऐड करेंगे। जितना हमने चावल लिया है उसका डबल हम पानी ऐड करेंगे। यह परफेक्ट रेशो है, आप इसी हिसाब से ही लीजिए। अगर आपने कटोरी से मेज़रमेंट किया है तो आपने डेढ़ कटोरी चावल लिया है तो आप तीन कटोरी पानी ऐड करेंगे। अब हम कढ़ाई का लिड लगाकर इसे पाँच मिनट के लिए पकने के लिए मीडियम फ्लेम पर छोड़ देंगे। और पाँच मिनट के बाद हम चेक करेंगे और इसे हम एक बार चला लेंगे। अगर हम कुकर में बना रहे हैं तो आप तीन कप से थोड़ा कम पानी ऐड कीजिएगा। बहुत जल्दी मिनटों में बन जाती है ये रेसिपी। इस तरीके से बनाएंगे तो आपको ये बहुत पसंद आएंगे और आप इसे बार-बार बनाना पसंद करेंगे। अब मैंने एक बार चलाकर इसे वापस से लिड लगा दिया है। दो मिनट बाद हम चेक करेंगे। आप देख सकते हैं कि पानी सारा एब्जॉर्ब हो गया है। अब इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे जो हमने पनीर और काजू को फ्राई करके रखा था, उसे हम इसी स्टेज पर ऐड कर देंगे। इससे क्या होगा कि पनीर और काजू का क्रंच बना रहेगा, जो खाते समय बहुत ही बढ़िया लगेगा। अब हम पनीर और काजू को पुलाव में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हम हल्के हाथों से ही मिक्स करेंगे। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि हमारा मटर पनीर पुलाव कितना खिला खिला और कितना परफेक्ट बना है। और जो हमने पुलाव में खड़े मसाले डाले हैं उसकी वजह से पुलाव में बहुत ही ज़बरदस्त खुशबू आ रही है। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे पाँच मिनट के लिए ढककर रख देंगे। अब इस मटर पनीर पुलाव के साथ एक ज़बरदस्त कॉम्बिनेशन बनाएंगे, वो है वेजिटेबल रायता। तो मैंने दही को विस्क से अच्छे से फेंट लिया है। उसके बाद मैंने इसमें कुछ वेजिटेबल्स ऐड किए हैं। तो मैंने इसमें ग्रेट किया हुआ गाजर, चॉप की बारीक चॉप किया हुआ प्याज और बारीक चॉप किया हुआ टमाटर और आधा हरी मिर्च ऐड की है।
आप इसमें कोई भी वेजिटेबल्स ऐड कर सकते हैं। इसके बाद मैंने इसमें आधा चम्मच भुना जीरा पाउडर और टेस्ट के अकॉर्डिंग काला नमक ऐड किया है। और लास्ट में बारीक कटा हरा धनिया डालकर हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आपके पास गाजर ना हो तो आप इसे केवल प्याज और टमाटर से ही बना सकते हैं या आप इसमें खीरा भी ऐड कर सकते हैं। आप एक बार मटर पनीर पुलाव या किसी भी पुलाव के साथ इस रायते को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। पुलाव या चावल के साथ ये रायता खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। वेजिटेबल रायता तैयार है तो अब हम पुलाव को चेक कर लेते हैं। पुलाव को हमने गैस ऑफ़ करके पाँच मिनट के लिए ढककर रखा था तो आप देख सकते हैं कि हमारा पुलाव कितना ज़बरदस्त और लाजवाब बना है, एकदम खिला खिला और टेस्टी। एकदम शादी पार्टी या होटल जैसा टेक्सचर आया है। आप देख सकते हैं कि ये कितना ज़बरदस्त बना है। तो अब हम इसमें हरा धनिया बाद में ऐड करेंगे और हरे धनिए को अच्छे से पुलाव में मिक्स कर लेंगे। और पुलाव को अब हम सर्व कर लेते हैं। सर्दियों में आप इसे फटाफट बना सकते हैं और गर्मा गर्म इंजॉय करिए, मज़ा ही आ जाएगा खाकर। आप हफ़्ते में बार बार बनाएँगे, सभी आपकी तारीफ़ किए बिना नहीं रहेंगे। मटर का सीज़न है तो आप इसे ज़रूर बनाइए। तो फ्रेंड्स, हमारा खिला खिला परफेक्ट टेक्सचर वाला सुपर टेस्टी मटर पनीर पुलाव बिल्कुल तैयार है। इसको सर्व किया है मैंने वेजिटेबल रायता के साथ। तो इस तरीके से आप इस वेजिटेबल रायता के साथ इस मटर पनीर पुलाव को ज़रूर इंजॉय कीजिएगा। बहुत ही बेहतरीन कॉम्बिनेशन है। आप देख सकते हैं कि हमारा चावल भी अच्छे से गल गया है और बिल्कुल भी मैशी नहीं हुआ है। बिल्कुल खिला खिला हमारा मटर पनीर पुलाव बनकर तैयार हुआ है। तो इन सर्दियों आप अपने घर पर इस तरीके से मटर पनीर पुलाव ज़रूर बनाइएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको मेरे मटर पनीर पुलाव की रेसिपी कैसी लगी। फ्रेंड्स, आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा और ऐसी नई नई रेसिपीज़ देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए हर हर महादेव।